हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Alok motion classes में। स्टूडेंट, आज हम आपके लिए जो आपका Cg board का assignment 2 है, जो कि आपके माह सितंबर का है, उसके कक्षा बारहवीं के यहाँ पास विषय हिंदी के सभी प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो पे हम ले आए हैं आपके लिए। तो आपको इस वीडियो में सभी प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे, तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम इसी तरह की वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो यहाँ पास देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा। इसका पीडीएफ आपको telegram ग्रुप में मिलेगा। telegram का ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, या आप सर्च कर सकते हैं Alok Motion Classes, ठीक है। तो वहां से आप ज्वाइन करके आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। चलिए यहाँ पास देखिए, प्रश्न क्रमांक एक है। तो प्रश्न क्रमांक एक क्या है यहाँ पास, कृष्णनंदा एक ऐसा चरित्र है जो यशोधर बाबू का अनुकरणीय है, ठीक है। आपके विचार में कृष्णनंदा की सोच जीवन में संदर्भ में कितनी तर्क संगत है, स्पष्ट कीजिए, ठीक है। सो यहाँ पास आपको क्या करना है, यहाँ से वीडियो को रोकना है और इसके answer को बाकायदे लिख लेना है, ठीक है। बहुत ही अच्छे तरीके से answer को लिखा गया है, जिस आपको लिखने में, answer लिखने में कोई समस्या नहीं होने वाली है, क्योंकि सारे answer टाइप करके लिखे गए हैं, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को भी लाइक करते जाइएगा, ठीक है। सो यहाँ पास देखिए क्या है, यशोधर यशोधरा जब गांव से दिल्ली आए तो सर्वप्रथम कृष्णदा ने ही उनका सहायता की। कृष्णनंदा ने यशोधरा पंत को मेस का रसोईया बनाकर रख लिया, क्योंकि तब तक यशोधर जी का उम्र सरकारी नौकरी के लिए कम थी, ठीक है। कृष्ण किशनदा ने यशोधरा ने पचास रुपए, यहाँ पास कृष्णदा होगा, ठीक है, यशोधरा जी को पचास रुपए उधार दिए, जिसमें वे अपने कपड़े बनवा सके और कुछ पैसे गांव भी भेज सके। बाद में कृष्णदा ने अपने ही नीचे नौकरी दिलवाई और दफ्तर में कामों में मार्गदर्शन दिया, ठीक है। यशोधर के यशोधरा कृष्णदा की सलाह में के बिना कोई कार्य नहीं करते थे। कृष्णदा परंपरागत सिद्धांतों को मानने वाले व्यक्ति थे। इसी तरह कृष्णदा के साथ रहते रहते यशोधरा बाबू भी उन्हीं की तरह के सिद्धांतवादी बन गए। अंत में वे अप, अपना हर काम कृष्णदा को ध्यान में रखकर करते थे। यशोधरा पंत कृष्णदा के सिद्धांतों के कारण उन्हें समाज में और परिवार में पुराने विचारों को समझा जाने लगा, पर उन्होंने किसी भी एक ही परवाह न करते हुए कृष्णदा के सिद्धांतों को अपने जीवन का आधार बना लिया, ठीक है। सो ये हो गया इसका प्रश्न क्रमांक एक का उत्तर, ठीक है।
फिर इसके बाद देखते हैं आप पास प्रश्न क्रमांक दो है, तो ये है आपका प्रश्न क्रमांक दो, ठीक है। क्या दिया है इसमें आपको? दिया है निम्नलिखित काव्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर अपने शब्दों में लिखिए। तो ये है आपके प्रश्न, ठीक है। अब यहाँ पास प्रश्न पहला है, उषा का दृश्य कैसा लगा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पास इसका आंसर है, देखिए, कवि को सुबह आकाश ऐसा लगता है कि मानो चौका राख में लीपा गया, ठीक है। आगे है फिर यहाँ पास, तो लीपा गया हो तथा वह अभी गीला हो, जिस तरह गीला चौका स्वच्छ होता है उसी प्रकार सुबह का आकाश भी स्वच्छ होता है, उसमें प्रदूषण नहीं होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपके का का आंसर, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। फिर इसके बाद अगला है आपका खा है, तो यहाँ पास खा क्या है, उषा का जादू किस प्रकार टूटता है। तो यहाँ पास देखिए इसका आंसर है, यहाँ से यहाँ तक है आपका इसका आंसर। तो लिखना है आपको उषा का ए, काल में प्राकृत का रंग अपने सौंदर्य को विविध रूपों में प्रदर्शित करता है। आकाश अपने रंग रूपों में प्रतिक्षण नवीन परिवर्तन कर रहा होता है। सूर्योदय के बाद आकाश में सूर्य की तेज किरणें छिटक कर अपना प्रकाश बिखेर देती है, जिससे प्रभाव से आकाश का नीला रंग मिट जाता है, उसकी आर्द्रता सुखता में परिवर्तित हो जाती है। इस प्रकार उषा सम्मोहन अर्थात जादू टूटने लगता है, ठीक है। सो यहाँ तक आपको लिख लेना है। फिर इसके बाद यहाँ पास आपका प्रश्न क्रमांक गा है, देखिए नीला जल क्या है, उसमें क्या हिल रहा है। तो यहाँ पास इसका आंसर है, देखिए ये है आंसर। कवि ने नीले जल के में चमकती सूरज को नीले जल में झिलमिलाती गौरवपूर्ण नवयुवती के एक का ही है, ठीक है। नीला आकाश नीले जल के समान है और सफेद चमकता हुआ सूरज सुंदरी की गोरी देह जैसा प्रतीत होता है, ठीक है। सो ये हो गया आपके गा का आंसर। फिर इसके बाद यहाँ पास है प्रश्न क्रमांक तीन है, देखिए जीजी ने इंद्र सेना पर पानी फेंके जाने को किस तरह सही ठहराया और अपने उत्तर के समर्थन में कोई तीन तर्क लिखिए, ठीक है। सो यहाँ पास देख सकते हैं जीजी ने इंद्र में सेना पर पानी फेंके जाने को निम्न तर्कों द्वारा सही ठहराया। पहला है त्याग और दान की महत्ता, ठीक है। सो यहाँ पास से यहाँ तक आपको लिख लेना है, इसे वीडियो को रोकना है और लिख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पास दूसरा है इंद्र देवों को जल का अर्थ चढ़ाना, ठीक है। सो यहाँ से यहाँ तक आपको इसका दूसरा आंसर लिख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद ये तीसरा है यहाँ पास पानी की बुवाई करना। सो यहाँ से यहाँ तक आपको ये लिख लेना है। तो यहाँ पास जो तीन तर्क थे यही तीन तर्क थे, तो आपको वीडियो को रोकना है और लिखते जाना है, ठीक है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पास क्वेश्चन नंबर चार है, उड़ने खिलने का कविता में क्या संबंध बनता है, कविता के बहाने कवि, ए, ए, कविता के बहाने कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। सो यहाँ पास देखिए इसका आंसर यहाँ से यहाँ तक है।
क्या है? कवि ने बताया कि चिड़िया एक जगह से दूसरी जगह उड़ती है, इसी प्रकार कविता की हर जगह पहुंचती है, उसमें कल्पना की उड़ान होती है। कवि फूल खिलने की बात करता है, दूसरे शब्दों में कविता का आधार प्राकृतिक वस्तुएं हैं, वह लोगों को अपनी रचनाओं से मुग्ध करती है। ठीक है, सो ये हो गया यहाँ तक आपका इसका आंसर। ठीक है, फिर इसके बाद अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक पांच है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सापेक्ष में दीजिए। तो पहला है पीत्र पत्रकारिता किसे कहते हैं? सो यहाँ पास देख सकते हैं इसका आंसर है, यहाँ से यहाँ तक है। पीत पत्रकारिता उसे कहते हैं जिसमें सही समाचारों की उपेक्षा करके सनसनी फैलाने वाले समाचारों का उपयोग किया जाता है। ठीक है, पितृ पत्रकारिता में समाचारों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है और समाचार शीर्षक को ध्यान आकर्षित करने वाला लिखा जाता है। ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। फिर इसके बाद है अगला, पत्रकारिता के किन्हीं दो प्रकारों के नाम लिखिए। तो पहला यहाँ पास देखिए है खोज परक पत-, पत्रकारिता और दूसरा है विशेषीकृत पत्रकारिता। ठीक है, तो यहाँ पास आपको दोनों को लिख लेना है। ठीक है, फिर इसके बाद अगला है इसका गा है स्वतंत्र प-, पत्रकार कौन होते हैं? तो यहाँ पास ये है इसका आंसर, ऐसा पत्रकार किसी अखबार विशेष में ना बनकर भुगतान के आधार पर अलग-अलग अखबारों के लिए लिखता है। ये क्या है? स्वतंत्र पत्रकार है। ठीक है, सो ये हो गया आपके गा का आंसर। फिर यहाँ पास घा है, यहाँ पास पत्रकारिता से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पास आपको वीडियो को रोकना है और लिखना है कि आप क्या समझते हैं, या हमने जो लिखा है वो भी लिख सकते हैं। ठीक है, ज्यादा बेहतर रहेगा कि आप अपने से लिखें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, सो यहाँ पास हमने जो लिखा है वो भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, अब यहाँ पास अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ही पड़ेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है। सो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपने सभी प्रश्नों के उत्तर अच्छे से लिख लिए होंगे। तो वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।